वुफ वुफ म्याव म्याव क्या आपको कुछ समझ आया शायद नहीं क्यूंकि यह विडियो पेट्स के लिए है देखिए कुछ फायदे मंतरी के अपने पेट्स के लिए इस ननी से कुट्या जाकी और उसकी मालकिन लिली से मिले जाकी की जिंदगी बहुत व्यस्त है और उसकी हर जरूरत का खयाल लिली रखती है हमारे कुछ लाइफ आक्स की मदद से चलो जाकी वॉक पर चलते हैं इस ठंडी के मौसम में जाकी को भी गर्म कपड़े पहनने चाहिए एक पुराना बच्चे के साइस का स्वेटर लीजिए ध्यान रहे डिजाइन वाला हिस्सा उपर आए आगे के टांगों को स्वेटर की बाजुओं में डाले मुझे मेरी दोस्त मिली वह मुझे और जाकी को देखकर बहुत खुश हुई उसे जाकी का स्वेटर बहुत पसंद आया मैंने उसे सच बताया कि यह कोई डिजाइनर स्वेटर नहीं बल्कि मेरे छोटे भाई का स्वेटर है इस मौसम में जाकी किसी मौडल की तरह पोस भी कर सकती है मेरी दोस्त को बिल्कुल ऐसा ही स्वेटर चाहिए पर यह छोटा सा स्वेटर उसे कैसे आएगा अरे पर यह तो अपने पेट के लिए सोच रही है मेरी सहीले इस बहुत आकर्शक और प्यारी बिल्ली पालना चाहती है उसने अपनी बिल्ली का नाम मीकु सोचा है पर यह अभी तक एक सपना ही है सपने हमें इस मौसम में गर्माहट नहीं देंगे मुझे और मेरी दोसको ठंड लग रही है और जाकी भी काप रही है मुझे लगता है हमें घर चलना चाहिए हम कॉफी पी रहे हैं पर जाकी अभी खेलना चाहती है अरे हमारे पास एक रसी का खिलोना है एक पुरानी टीशट को लीजिए अब इस टीशट को चार बाई तीन की पटियों में काट ले आप पुरानी स्वेटर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं पटियां बनाने में चार पटियों को लीजिए और एक छोड़ पर गाट लगा दे इस तरह अब गाट लगी पटियों को इस प्रकार बूंद ले आप इसे कितनी भी लंबाई तक बना सकते हैं और अंत में गाट लगा दीजिए इस प्रकार यह रसी का खिलोना दोनों कुत्ते और बिल्लियों के लिए है जैकी को यह इतना पसंद आया कि वो खिलोना किसी को नहीं देगी जैकी को भी एक्सेसरीज बहुत अच्छी लगती है मेरी दोस्त उसके लिए हैर क्लिप लेकर आई है नकली फूल और बट्स को गोन से हैर क्लिप बेस पर चिपका दें वाह यह कितना सुंदर है कश मैं इसे पहन सकती पर यह तो जैकी के लिए है मैंने इसे जैकी के सिर पर लगाया यह जैकी पर बहुत जच रहा है मेरी दोस्त सोच रही है कि यह हैर पिन उसकी बिल्ली पर कैसा लगेगा अपने सपने में वैं मीकु पर पिन लगा रही है यह उस पर बहुत संदर लगेगी नीकु जल्दी एक कैट बुक की स्टार बन जाएगी अपने पेट के साथ कसरत करना बहुत मज़ेदार लाइफ है आप अपने डंबल्स को बचा सकते हैं अपने पेट की मदद से बाजों की कसरत करें आपका डॉग इसमें आपकी मदद करेगा और अपने बाइसिप्स और ट्राइसिप्स को स्ट्रॉग बनाए अपस की कसरत के दौरान अपने नन्ने दोस्ट की मदद लें इसमें आपके पेट को बहुत मज़ा आएगा वे आपके उत्सा को और बढ़ाएगा चलो तुम कर सकती हो और अंतमे वे अराम करने में भी मदद करेगा मेरी सहली फिर से अपनी बिली मीकु के बारे में सोच रही है वे उसे उठा सकेगी, स्कोट्स मार सकेगी और उसे हब करेगी एक ठकान बरे दोस्ट को सप्राइस देना चाहती हूँ मेरी सहे लिए एक बिल्ली पालने का सपना देखती है मैंने उसे एक बिल्ली दी तौफे के रूप में यह बिल्कुल वैसी बिल्ली है जैसी वे चांती थी मेरी दोस्त बहुत खुश है क्योंकि अब उसके पास भी एक पैट है यह बहुत मुलायम और सुन्दर है मेरी दोस्त तो इसे छोड़ी नहीं रहे अब अच्छी कस्रत के बाद समय है शावर का पर जैकी को बेसन में नहाना बिल्कुल पसंद नहीं नहीं मुझे इसमें मर रखो मुझे थंडा बेसन पसंद नहीं नहीं मैंने अभी अभी पेडिक्योर कराया है चिंता मत करो जैकी ये बेसन तुमें नुकसान नहीं पहुचाएगा अपने पैट के डर और बेचैनी को दूर करने के लिए एक छोटे टावल या मुलायम कपड़े को बेसन में रखे ये जैकी को कमफरटेबल रखेगा जैकी अब बहुत अराम से बेसन में बैट गई अब वे नहाने के लिए तयार है जैकी को नहाना बहुत पसंद है खास तोर पर जब पानी जादा ठंडा या गर्म नहों ध्यान रहे पानी आपके पेट की आखों में या कान में नहीं जाए अब इसके सिर पर पानी डाले जाकी को एक स्पेशल बेधिंग मिश्रून से नहाना बहुत पसंद है पाच आउंस गरम पानी लीजिए उसमें 1.7 आउंस डॉग शांपू मिलाए और दो चमच विनेगर और इसे अच्छे से मिलाए इस मिश्रून को पेट की पीट पर डाले और इसकी पीट पर अच्छे से मले यह किटानू और दुरगंद को दूर रखता है और बाल भी बहुत मुलायम हो जाते हैं अब इसे गर्म पानी से नहलाए अपने पैट को एक मुलायम तॉलिये में लपेटे जाकी बहुत खुश है यह बहुत संतुष्ट और अच्छा मैसूस कर रहे हैं मुझे लगता है कि हम एक डॉक स्वा खोल सकते हैं और जाकी वी आईपी गेस् खाएं हेर ड्राय की मदद से एक खास ब्रश का इस्तिमाल करें बालों को मुलायम बनाने के लिए जाकी को एक नया हैस्टाइल चाहिए ताकि वे कॉन्फिदेंस के साथ डालमेंशिंग जोई के सामने जा सके यह सबसे सुन्दर डॉग लगेगी इसके लिए हमें अपने होम स्पा में ग्रूमिंग करनी पड़ेगी पर जाकी नहीं जानती ग्रूमिंग क्या है इसे लगता है कि यह नया डॉग फूर्ड है नहीं जाकी इसका मतलब बालों को काटना है जाकी को ज़रूरत है हेर टिप्स को कटवाने की घर पर करने के जाकी बहुत एक्साइटेड है उसे अपना नया हैस्टाइट बहुत पसंद आया उसे आशा है कि टाल मेंचिन जोई इसे ज़रूर एप्रिशेट करेगा चलिए जाकी के लिए बहुत अच्छे कपड़े बनाते हैं एक पुराना स्वेटर लीजिए जो अब कोई पहनता ना हो एक बाजू काट ले कफ को टर्टल नेक रहने दे गले के साथ ही दो छेट करें जो आगे की टांगों के लिए हैं दूसरी टांग के लिए भी छेट करें एक बड़िया टर्टल नेक स्वेटर तयार है इसे अपने डॉक को पहना कर देखें इसे ध्यान से पहनाए यह जाकी पर बहुत अच्छा लग रहा है किसने का तुम इस डिजाइन में मोटी लगती हो यह डिजाइनर स्ट्रेचिंग रेस तुम पर बहुत अच्छी लग रही है आप इस टर्टलनेक को मोड भी सकते हैं जाकी ने बहुत नई तरह के कपड़े पहने हैं अब इसे ठंड नहीं लगेगी सेर के समय तया क्या यह बिमारी है और इसका दिल तूटने से कोई लेना देना नहीं अगर आपके कुट्टे के आँख से पानी आ रहा है तो एक बार डॉक्टर को जाकर जरूर कूचें पर तुरंत इसका इलाज करने के लिए आप चाय का इस्तमाल कर सकते हैं प्र्यू ब्लैक टी या ग् जल्द ही उससे भी पता चलेगा कि वो गलत था हमने अभी टांगो का जिक्र किया डॉक्स के पैर बहुत नाजक होते हैं इन्हें खास देख बाल के जरूरत होती है पैरों पर वैसनीन लगा दे ठंड में और बारिश में यह पैरों को सुरक्षित रखेगी मिट्टी से पानी में थोड़ा डॉक शाम्पू डाले इसे अच्छे से मिलाएं अपनी गोल में एक तोलिया बिछाएं और अपने पैट को उस पर बिठाएं नहीं जाकी यह पीने के लिए नहीं यह तुम्हारी टांगो के लिए है एक एक करके टांगो को मिश्रण में डाले और फिर पानी से धोले टांगो को तोलिय की मदद से पोचे अब आपके पैट की टांग यह आपकी जीन्स को गंदा नहीं करेगी यह आप सपना नहीं यहां असली की दिक्कत है बिल्ली के बाल बहुत जड़ रहे हैं इसका मतलब यह नहीं कि आप उसे अपने कपड़ों पर लगा क इसके लिए चिपकने वाली टेप का इस्तमाल करें एक टुकड़े को काटे और फाब्रिक पर लगा दे इस तरह सारे बाल टेप पर चिपक जाएंगे जाकी अभी खेलना चाहती है पर मैं अभी बिजी हूँ इंस्टेग्राम पर अपनी और उसकी फोटोज अपलोड कर रह चड़ा दे और उपर से कांट लगा दे जाकी को नए खिलोने से खेलने में बहुत मजा आ रहा है यह आपके पैट को बहुत पसंद आएगा जाकी को मेरे पसंदीदा तक्या पर बैटना बहुत पसंद है चलो इसके लिए तक्या बनाते हैं एक पुरानी टीशिट के उपर को इस तरह काटे अब निचले हिस्से को बाहर की तरफ मोड़े और गोंद लगा दे पुराना तक्या लीजिए और डियाइवाई कवर इस पर चड़ा दे इस पर बटन लगा दे दूसरी तरफ छेट करें बटन्स के लिए तक्या के बटन्स को बंद करें एक मुलायम तक्य अब जाकी के पास अपना खुद का तक्या है अब वह इस पर पूरा दिन सो सकती है मुझे से कोई दिक्कत नहीं हर लड़की के तरह जाकी को भी गम बुलाने के लिए खाना बहुत पसंद है इसे पूरा खाने से रूपने के लिए एक फूट डिस्पेंसर बनाते हैं ड्राइ डॉग फूट को प्लास्टिक की बोतल में रखें बोतल में हौड गलू गन की मदद से छेट करें अगर आप बोतल को हिलाएंगे तभी खाना बहार आएगा जाकी खाने के साथ साथ खेल भी रही है यह इससे मोटी नहीं होगी अपने पेट को पानी की कमी ना हो उसके लिए एक वॉटर डिस्पेंसर बनाते हैं इसके लिए हमें दो प्लास्टिक की बोतल चाहिए साथ ही एक बाउल और टेप भी बोतलों को इस तरह टेप से जोड़े, छोटे साइस की बोतल को उल्टा करते, इसे खोले, जैसे ही बोल पानी से भढ़ जाएगा, पानी बोतल से बाहर नहीं आएगा. जैकी को अपना नया वाटर डिस्पेंसर बहुत पसंद आया, अब इसे पानी पीने की जरूरत समझ में आएगी. क्या आपको जाकी और मीकू पसंद आये? हमें कॉमेंस में लिखकर बताएं कि आप अपने पैट के लिए कौन सा लाइफाक इस्तिमाल करेंगे. हमें सब्सक्राइब करना ना भूले और लाइक का बटन दबाएं और हमारे नए लाइफाक्स जानने के लिए बेल बटन जरूर दबाएं.